Hello friends, welcome to my YouTube channel APS educational point. अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो इसे तुरंत करिए सब्सक्राइब और बेल आइकन दबाना बिल्कुल भी ना भूलिएगा, ताकि आप मेरे वीडियो को सबसे पहले पाएँ और उन्हें देखें और अपने नॉलेज को और आगे बढ़ाएँ। हेलो फ्रेंड्स, तो आपके लिए आज हम लेकर आए हैं यूपीटीटी के खास क्वेश्चन, वो भी बाल विकास के। हेलो फ्रेंड्स, तो ये बाल विकास के बहुत ही महत्वपूर्ण और इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं जो आपके एग्जाम में आ सकते हैं। पहला क्वेश्चन है, बच्चों में नैतिकता की स्थापना के लिए सर्वोत्तम मार्ग क्या है? तो इसका आंसर है, शिक्षक का आदर्श रूप में व्यवहार करना ही सर्वोत्तम मार्ग है। क्वेश्चन नंबर टू, बच्चों की रुचि बनाए रखने के लिए आप किस विधि का चयन करेंगे? बच्चों को स्वयं गतिविधि करने के लिए दीजिए, यह सबसे उत्तम विधि है। अब देखिए क्वेश्चन नंबर थ्री, शरीर के आकार में वृद्धि होती है क्योंकि शारीरिक और ज्ञात्मक विकास होता है। आपको ऐसे क्वेश्चंस एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इन्हें पढ़िए और याद करते रहिए ताकि आप आगे बढ़ सकें बहुत अच्छे से। क्वेश्चन नंबर फोर, शैशवावस्था की मुख्य विशेषता क्या नहीं है? शैशवावस्था में बालक चिंतन प्रक्रिया नहीं करता है। आप ऐसे क्वेश्चंस को लर्न करके अपनी क्वालिटी को बढ़ा सकते हैं, क्योंकि ऐसे क्वेश्चंस आपके एग्जाम में बहुत ही आवश्यक हैं। अब आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर फाइव, व्यक्तित्व स्थायी समायोजन है किसके साथ? पर्यावरण के साथ, जीवन के साथ और प्रकृति के साथ। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्स, दूसरे वर्ष में अंत तक शिशु का शब्द भंडार कितना होता है? लगभग सौ शब्दों का। क्वेश्चन नंबर सेवन, बाल्यावस्था में बालक भौतिक वस्तुओं के किस आवश्यक तत्व में परिवर्तन समझने लगते हैं? इसका आंसर है द्रव्यमान में, संख्या में और क्षेत्र में। क्वेश्चन नंबर एट, बालकों की सूची अमूर्तता की अपेक्षा मूर्त अनुभवों एवं प्रत्ययों से होती है, यह अवस्था क्या होती है? सात वर्ष से लगभग बारह वर्ष तक। तो ऐसे क्वेश्चंस को आप लर्न करिए और बार-बार वीडियो को देखिए, अगर लर्न नहीं हो पा रहा है तो फिर से देखिए वीडियो को। क्वेश्चन नंबर नाइन, संवेग शरीर की वह जटिल दशा है जिसमें श्वास, नाड़ी तंत्र, ग्रंथियां, मानसिक स्थिति, उत्तेजना, अवबोध आदि का अनुभूति पर प्रभाव पड़ता है तथा पेशियां निर्विष्ट व्यवहार करने लगती हैं। यह कथन जेम्स ड्रेवर का है। तो जी, यह कथन किसका है? जेम्स ड्रेवर का। आपको जो कथन वगैरह है वो अच्छे से याद करना पड़ेगा। क्वेश्चन नंबर टेन, वातावरण में सबसे बाहरी तत्व आ जाते हैं जिनसे या जिन्होंने व्यक्ति को आरंभ करने के लिए समय में प्रभावित किया है। यह परिभाषा वुडवर्थ ने दी है।
क्वेश्चन नंबर इलेवन, विकास के परिणाम स्वरूप व्यक्ति में नवीन विशेषताएं और नवीन योग्यताएं प्रकट होती हैं, यह कथन हरलॉक का है। जितने भी हैं आप उसकी लिस्ट बनाइए और उसे याद करिए। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, शैशवावस्था की प्रमुख मनोवैज्ञानिक विशेषता क्या है? मूल प्रवृत्तित्मक व्यवहार होता है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, शैशवावस्था में सीखने की प्रक्रिया का स्वरूप होता है, इसका आंसर है कि सीखने की प्रक्रिया में तेजी आती है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, पियाजे की औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था बालक की किस आयु अवधि तक मानी जाती है? इसका उत्तर है 11 वर्ष से 15 वर्ष तक के बीच मानी जाती है। अब आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, बाल्यावस्था का समय क्या होता है? इसका आंसर आप सब जानते ही हैं, पाँच वर्ष से बारह वर्ष तक, लेकिन कभी-कभी लोग इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं। अब आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, बाल्यावस्था की प्रमुख मनोवैज्ञानिक विशेषता क्या होती है? सब में सामूहिकता की भावना होती है, सब लोग साथ में रहना चाहते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, खिलौनों की आयु किसे कहा जाता है? पूर्व बालावस्था को। पूर्व बालावस्था में बच्चे खिलौनों को अधिक पसंद करते हैं, उन्हीं के साथ खेलते हैं। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एटीन, बच्चों के संज्ञानात्मक विकास को सबसे अच्छे तरीके से कहाँ परिभाषित किया जा सकता है? तो वह केवल एक स्थान है, विद्यालय और उसके अंदर कक्षा।
अब है क्वेश्चन नंबर उन्नीस, किस अवस्था में बच्चे अपने समवयस्क समूह के सक्रिय सदस्य हो जाते हैं? तो वह अवस्था है किशोरावस्था। क्वेश्चन नंबर बीस, वह अवस्था जब बच्चा तार्किक रूप से वस्तुओं व घटनाओं के विषय में चिंतन प्रारंभ करता है, वह अवस्था होती है मूर्त संक्रियात्मक अवस्था। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, प्राथमिक स्तर पर इस शिक्षक में निम्न में से किसे सबसे महत्वपूर्ण विशेषता मानना चाहिए? वो है धैर्य और दृढ़ता। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, पियाजे के अनुसार निम्न में से कौन सी अवस्था है जिसमें बच्चा अमूर्त संकल्पनाओं के विषय में तार्किक चिंतन करना आरंभ कर देता है और वह अवस्था होती है औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था जो 11 वर्ष के बाद प्रारंभ होती है। क्वेश्चन नंबर 23, बाल्यावस्था में समानतः बालक का व्यक्तित्व कैसा होता है? वह बहिर्मुखी व्यक्तित्व का होता है, सबसे मिलता है बाहर जाके। क्वेश्चन नंबर 24, बाल्यावस्था में शिक्षा का स्वरूप कैसा होना चाहिए? तो शिक्षा जो है सामूहिक खेल एवं रचनात्मक कार्यों के माध्यम से अध्यापकों को शिक्षा दी जानी चाहिए। क्वेश्चन नंबर 25, मानव की वृद्धि एवं विकास की प्रक्रिया किस सिद्धांत पर आधारित है? वो सिद्धांत तीन होते हैं। पहला विकास की दिशा का सिद्धांत, दूसरा है परस्पर संबंध का सिद्धांत, तीसरा है व्यक्तिगत भिन्नताओं का सिद्धांत। अगला क्वेश्चन आपका है क्वेश्चन नंबर 26, बालक की अभिवृद्धि जैविकी नियमों के अनुसार होती है, यह कथन किसका है? यह कथन क्रोगमैन का है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन, कौन सा कारक व्यक्ति की बुद्धि या विकास को प्रभावित करता है? वो तीन कारक हैं, भोजन, व्यायाम, ग्रंथियों की क्रियाशीलता। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट, पर्यावरण बाहरी वस्तु है जो हमें प्रभावित करती है, यह विचार किसने दिया है? यह विचार हमें रॉस ने दिया है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन, बुद्धिलब्ध के लिए विशिष्ट श्रेय किस मनोवैज्ञानिक को दिया जाता है? स्टर्न को दिया जाता है। आपका लास्ट क्वेश्चन है, शैशवावस्था को जीवन का सर्वाधिक महत्वपूर्ण काल क्यों कहा जाता है? क्योंकि यह वही अवस्था है जिस पर बालक के भावी जीवन का निर्माण होता है।
Children.
तो फ्रेंड्स, आपको यह वीडियो कैसा लगा है प्लीज़ कमेंट करें।